नमस्कार, मैं हूं इंद्र मोहन, आप देख रहे हैं Bihar Tak. देश में अगले साल लोकसभा चुनाव होने हैं। लोकसभा चुनाव से पहले विपक्षी पार्टियां जगह-जगह जातिगत जनगणना का मुद्दा जोर-शोर से उठा रही है। केंद्र की सत्ता में आने पर राज्यों में सरकार बनाने पर जातिगत जनगणना कराने के वादे किए जा रहे हैं। इन वादों के बीच इरादों को लेकर अब सवाल उठ रहे हैं। जातिगत जनगणना के मुद्दे को लेकर कम्युनिकेशन गैप की बातें भी हो रही थी। कहा यह भी जा रहा था कि विपक्ष जातिगत जनगणना की बात तो कर रहा है, लेकिन ये नहीं बता पा रहा है कि उसके बाद वह करेगा क्या। कर्नाटक जैसे राज्य में congress की सरकार रहते हुए भी जातिगत सर्वे को लेकर भी विपक्ष पर उंगली उठ रही थी। अब नीतीश कुमार के नेतृत्व वाली जिस सरकार के जातिगत सर्वे को विपक्ष मॉडल की तरह पेश कर रहा है, उसी नीतीश कुमार के विधानसभा में पूरी रिपोर्ट पेश करते हुए इन सवालों के जवाब भी दे दिए। नीतीश कुमार ने बिहार विधानसभा में जातिगत जनगणना की रिपोर्ट पेश करने के बाद ये भी कहा कि सरकार आरक्षण की सीमा बढ़ाएगी। आरक्षण की सीमा जिस अनुपात में बढ़ाने की बात सीएम नीतीश कुमार ने कही है, वह जातिगत जनगणना के आंकड़ों के अनुपात के करीब ही नजर आता है। बिहार की जातिगत जनगणना के आंकड़ों पर नजर डाले तो ओबीसी की आबादी 27 और ईबीसी की आबादी 36 फीसदी है। जातिगत जनगणना के आंकड़ों के मुताबिक अनुसूचित जाति की आबादी 19 प्रतिशत और अनुसूचित जनजाति की एक दशमलव छह आठ प्रतिशत है। सामान्य वर्ग की जनसंख्या 14 फीसदी के करीब है। अब बिहार सरकार ने विधानसभा में जातिगत, आर्थिक और शैक्षणिक सर्वे की रिपोर्ट रखने के साथ ही उन सवालों पर भी विराम लगा दिया कि इसके बाद क्या। दरअसल विपक्षी पार्टियां और congress बिहार में हुए जातिगत जनगणना का उदाहरण देते हुए सत्ता में आने पर पूरे देश में इसे कराने का वादा कर रही है। congress ने राजस्थान से लेकर मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ तक जातिगत जनगणना कराने का वादा अपने चुनावी घोषणा पत्र में भी शामिल किया है। हालांकि congress के नेता भी आबादी के अनुपात में हिस्सेदारी की बात तो करते हैं, लेकिन ये नहीं बता पा रहे थे कि जातिगत जनगणना के बाद उनका अगला कदम क्या होगा। अब नीतीश कुमार ने आरक्षण की सीमा बढ़ाने के बाद यह क्लियर कर दिया कि जातिगत जनगणना के बाद अगला कदम आरक्षण की सीमा को बढ़ाया जाएगा। कहा जा रहा है कि जातिगत जनगणना के आंकड़े सामने आने के बाद ओबीसी, ईबीसी में भी कोई उत्साह नहीं दिख रहा था। बीजेपी भी अति पिछड़ों के हक के मुद्दे को हवा देकर नीतीश सरकार को कटघरे में खड़ा कर रही थी। नीतीश कुमार ने जातिगत जनगणना की डिटेल रिपोर्ट विधानसभा में पेश किए जाने के बाद 50 फीसदी आरक्षण की सीमा को पैंसठ फीसदी तक बढ़ाने का दांव चलकर न सिर्फ 2024 चुनाव से पहले एक बड़ी लकीर खींच दी है, बल्कि congress पर जो जातिगत जनगणना के मुद्दे पर कर्नाटक की वजह से वो बैकफुट पर थी, उस सवाल का जवाब भी दे दिया है। दरअसल कर्नाटक में congress की सिद्धरमैया सरकार ने भी जातिगत सर्वे कराया था। हालांकि इस सर्वे के आंकड़े जारी नहीं हो सके। इसको आधार बनाकर भी विरोधी पार्टियां congress को घेर रही थी। congress के लिए बताना भी मुश्किल हो रहा था कि जातिगत जनगणना कराएंगे ये तो ठीक है, लेकिन उसके बाद करेंगे क्या। इस सवाल का जवाब नीतीश कुमार ने अपने राज्य में आरक्षण की सीमा को बढ़ाने के प्रस्ताव के साथ इसका जवाब भी दे दिया है। बिहार में अभी आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए 10% आरक्षण छोड़ दें तो 50 फीसदी आरक्षण की व्यवस्था है। पिछड़ा और अति पिछड़ा वर्ग के लिए प्रदेश में अभी 30 फीसदी आरक्षण की व्यवस्था है, जिसे नीतीश सरकार ने बढ़ाकर 43 फीसदी करने का ऐलान किया है। इन वर्गों की आबादी तिरसठ फीसदी है। इसी तरह 19 फीसदी आबादी वाले अनुसूचित जाति के लिए आरक्षण 16 से बढ़ाकर 20 करने और करीब डेढ़ फीसदी आबादी वाले अनुसूचित जनजाति के लिए एक से बढ़ाकर दो फीसदी करने का ऐलान भी सरकार की ओर से किया गया। जातिगत जनगणना में जातियों की आबादी से जुड़े आंकड़े जारी किए जाने के बाद से ही जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी की मांग भी जोर पकड़ रही थी। अब नीतीश सरकार के दाव ने जातिगत जनगणना को झुंझुना बताने वाली बीजेपी को भी फंसा दिया। बिहार बीजेपी के अध्यक्ष सम्राट चौधरी भी इसे समझ रहे हैं। शायद यही वजह है कि नीतीश सरकार ने इस दाव को जैसे ही चला, बीजेपी ने समर्थन देने की बात कर दी। बीजेपी ने साफ कर दिया कि वो इस आरक्षण के प्रस्ताव का समर्थन करेगी। अब नीतीश कुमार इस प्रस्ताव को विधानसभा में लाएंगे। अब यहां से देखना होगा कि क्या इसे वो रूप दे पाएंगे जिसे लेकर वो 2024 के लोकसभा चुनाव में एक बड़ी लकीर खींचना चाहते हैं। आपको यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा और बिहार की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए सिर्फ Bihar Tak.